हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपका दोस्त Pankaj Kumar. तो जैसा कि आप जानते हैं कि आप इस चैनल में आप हर रोज़ इस चैनल में कुछ इंटरेस्टिंग या motivation video देखते हैं। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और motivation video लेके आया हूँ। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि किस कारण आज की जनरेशन जो है सक्सेस नहीं पा रही है। जानते हैं आजकल जॉब की कितनी ज़्यादा किल्लत है, हर किसी को जॉब चाहिए। तो इस भीड़ भाड़ वाली ज़िंदगी और इस कठिनाई भरी ज़िंदगी में किस कारण से हमारी जनरेशन को सक्सेस नहीं मिल रहा है, आज मैं उस कारण को बताऊंगा जिससे आप उस कारण को ठीक करके अपनी सक्सेस को ईजिली आप हासिल कर सकें। तो आइए चलते हैं इस वीडियो के सफ़र की तरफ। मैं आपको इस कारण को एक कहानी के माध्यम से बताऊंगा, क्योंकि मैं मानता हूं कि थ्योरी से ज़्यादा प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंट होता है। तो हम कहानी के माध्यम से बताते हैं। इस कहानी में मुख्य हम तीन रोल को देखेंगे, एक शिष्य और एक महागुरु और एक गुरु। मान लीजिए जैसे एक प्रिंसिपल और टीचर होता है और एक स्टूडेंट, उसी तरह से, ठीक है। ये बात है एक गुरुकुल की, जहाँ पे हमें ब्रह्मचार्य के बारे में बताया जाता था। ब्रह्मचार्य का मतलब हम किसी पराई स्त्री के बारे में सोचना या उसको विचार करना मना होता है, ठीक है। उसमें वो सिखाया जाता है, मतलब मेडिटेशन टाइप, ठीक है। तो एक दिन क्या हुआ, उस गुरुकुल के कुछ शिष्यों को लेकर एक गुरुजी जंगल की तरफ लकड़ियाँ काटने के लिए चले गए, क्योंकि पहले उनको लकड़ियाँ काट कर लानी पड़ती थी जो शिष्य होते थे, ठीक है, उनको वो भी बताया जाता था, इसलिए वो जंगल में चले गए। जब वो शाम को जंगल से लकड़ियाँ काट कर पाठशाला की तरफ आ रहे थे तो उन्हें बीच में बारिश पड़ गई, जिस कारण जो उन्हें जंगल से अपने गुरुकुल के बीच में एक नदी पड़ती थी, वो थोड़ी उसमें पानी अधिक हो गया, जिसके कारण वो पार करना थोड़ा सा मुश्किल था। उसी जंगल में एक स्त्री भी लकड़ियाँ काटने के लिए आई हुई थी, पर जब उसने देखा कि वो नदी का बहाव ज़्यादा तेज है तो उसने उन शिष्यों और गुरुओं को देखकर आवाज़ लाई कि कृपया मेरी सहायता करें। पर उन सभी शिष्यों ने सोचा कि हमें तो ब्रह्मचार्य का पालन बताया जाता है, जिसमें किसी कन्या को या किसी स्त्री को छूना मना है, तो हम इसकी सहायता नहीं कर सकते, क्योंकि वो स्त्री कह रही थी कि आप मुझे अपने कंधे में उठा के इस नदी को कृपया पार करवा दोगे। तो इन सभी शिष्यों ने मना कर दिया। पर जो गुरु थे, वैसे भी हमारे टीचर्स का स्वभाव ही होता है हर किसी की हेल्प करना, तो उन्होंने उसका स्वीकार कर लिया और उन्होंने अपने कंधे पे बैठाकर उसको पार कर दिया। अब ये बात तो हो गई, पर उनमें ऐसे शिष्यों में से एक मेरे जैसा होगा, चतुर बंदा, बहुत तेज, ठीक है। तो उसने सोचा क्यों ना मैं अपनी टीचर की कंप्लेंट अपने प्रिंसिपल सर से बता दूं कि इन्होंने तो हमारे जो रूल है उसका उल्लंघन किया। उसने वैसे ही सोचा कि इन्होंने तो ब्रह्मचार्य का पालन तोड़ दी हुई, क्योंकि इन्होंने पराई स्त्री को स्पर्श कर लिया था। उसने सोचा ठीक है, मैं जाके इस पाठशाला में महागुरु को बता दूंगा। पर जब वो पाठशाला गए तो उनको पता चला कि महागुरु जी कुछ कार्य के लिए पाठशाला से बाहर गए। उसने सोचा ठीक है, मैं कल सुबह बता दूंगा। वो पूरी रात उसी दृश्य को सोचता रहा और उसको नींद नहीं आई और सुबह जब जागा तो उसे पता लगा कि अगले दिन और ज़्यादा बारिश हो रही थी, जिसके कारण अब महागुरुजी वो अगले दिन आएंगे सुबह। उसने ठीक सोचा, ठीक है, वो जो भी काम करता उसमें उसका ध्यान नहीं होता, वो उसी दृश्य और उसी बात को सोचता रहता। जब अगला दिन आया तो सुबह ही वो गुरुकुल के जो गेट होता है, मतलब स्कूल के गेट के बाहर अंदर ही खड़ा हो गया, ठीक है, बाहर खड़ा हो गया। जब उसने देखा कि महागुरुजी आए हैं, कि प्रिंसिपल आए हैं, तो उसने जल्दी से जल्दी उनसे उनकी कंप्लेंट कर दी। पर जब प्रिंसिपल ने, मतलब महागुरुजी ने पूछा कि ये इस बात को हुए कितने दिन हुए, तो उसने बताया कि एक दिन पूरा, मतलब 2 दिन हो गए हैं। तो उनके गुरुजी ने उन्हें बहुत ही सरलता से जवाब दिया कि असली ब्रह्मचार्य का पालन आपके गुरुजी ने नहीं बल्कि आपने किया है, क्योंकि गुरुजी तो उस बात को वहीं पे भूल आए थे, पर आपने अभी तक इस बात को अपने दिल और दिमाग में बैठा रखा है, जिसके कारण असली ब्रह्मचार्य का पालन तो आपने भंग किया है। और इसी तरह से हमारे जनरेशन है कि वो जैसे ही उनसे कोई गलती हो जाती, मान लीजिए किसी को सिंगिंग का शौक है और थोड़ी सी गलती हो गई उसको सिंगिंग में, तो दोबारा वो कभी स्टेज में जाएगा नहीं, नहीं मेरे से नहीं हो सकता क्योंकि उस दिन भी मैंने ये किया था। या फिर किसी को क्रिकेट खेलने में मज़ा आता है और कुछ कारण उस मैच उसके कारण कभी मैच हार गया तो वो क्या सोचेंगे भी नहीं। तो इससे हमें डिमोटिवेट नहीं होना है, बल्कि हमें मोटिवेट होना है। हमें ये जानना है कि किस कारण से हमें उस चीज़ को पाने में थोड़ी सी, कि किस कारण से हमें वो सक्सेस नहीं मिली, जिससे हमें और ज़्यादा मोटिवेट होना है। ये नहीं कि हमें डीमोटिवेट होता है और उस काम को बिल्कुल छोड़ देना है। तो होप you आपको आज की वीडियो समझ आ गई होगी और आज की वीडियो का मोटिव भी आपको समझ आ गई होगा। अब चलते हैं आज की अच्छी बात की तरफ। जैसे कि आज की अच्छी बात है, आप सभी देखते होंगे जैसे आपके घर के नज़दीक, आपके जो घर की गली होती है उसके नज़दीक कई पशु या कुत्ते, पशु या फिर कुत्ते बिल्ली आपको मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, उन्हें सिर्फ एक रोटी खिला देनी है। एक रोटी से आपका कुछ कम नहीं होगा और वो आपको बहुत भर भर के ब्लेसिंग देगी, क्योंकि 100 मंदिर से भी, 100 मंदिर में जाने के बराबर जो फल मिलता है वो उन जो जानवरों को भोजन देने, अन्न देने से मिलता है उसके बराबर होता है। तो आप ज़रूर इन पशुओं और सहायता और आप ज़रूर इन पशुओं की सहायता करें। और thank you and have a nice day. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह की मज़ेदार वीडियो और मोटिवेट वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you and have.